नमस्कार Doston, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। Doston, आज के इस video पर हम लोग बात करने वाले हैं एक jhalar की जो उलझी हुई है और कुछ समय बाद ये Doston इस तरह से जगमग जगमग जलेगी। तो कैसे इसको repair करना है, कैसे इसको बनाना है, तो आप ये देख रहे हैं इसमें तीन वायर हैं और जो आउटपुट में तीन वायर हैं और दो वायर जो सप्लाई के लिए होते हैं, आपको जो इस साइड में प्लग लगा होता है, तो इसको आप घर पे आसानी से repair कर सकते हैं। तो इसको सबसे पहले हम ओपन करेंगे और आपको बताएंगे कि कौन सा वायर कैसे जोड़ना है और कौन सा वायर किसके लिए गया हुआ है। तो अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। उसके बाद video Doston आप देखने के बाद ज़रूर आप video अपने दोस्तों को रिश्तेदारों को शेयर करेंगे और Doston like करना कदापि मत भूलिएगा। तो देखिए अब हमने इसको आपके सामने ओपन कर ली है ये डिब्बी को, और ये देखिए जो Doston इसमें हम लोग मोड चेंज करते हैं, ये बटन होती है जिसको दबाते हैं jhalar की जो ट्यूनिंग है वो चेंज हो जाती है कई अलग-अलग तरीके के। तो हम इसमें बात करने वाले हैं Doston कि हमें इसको कैसे जानना है, कैसे repair करना है। तो मेरे जो आप राइट साइड पे देख रहे हैं, इस साइड पे देखिए तीन वायर हैं और ये देखिए तीन वायर हैं और मेरे लेफ़्ट साइड पे दो वायर हैं, ये सप्लाई के लिए होते हैं जिस साइड पे प्लग लगा होता है। तो मैं आपको बताता हूँ Doston, ये आप देख रहे हैं तीन वायर हैं, अब मेरे लेफ़्ट साइड पे आ गए हैं। ये देखिए जो इधर दो ट्रांजिस्टर लगे हैं, ये दो जो ट्रांजिस्टर हैं इनसे जो सप्लाई गई है वो एलईडी की, क्योंकि तीन वायर हैं और एक वायर जो बिल्कुल जिसमें कोई भी एलईडी नहीं लगी है और दो वायर में एलईडी लगी हुई है। और ये एलईडी का चेंजमेंट Doston ट्रांजिस्टर के आ, कलेक्टर से होता है, ठीक है। तो उसकी हमें बात नहीं करनी क्योंकि आपको अगर मैं इतना बताने लगूंगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले ये jhalar को सही कर लेना है। कुछ इस तरह से देखिए हमने इसको बिछा लिया है बिल्कुल। और बिछाने से Doston क्या होगा कि जब आप इस jhalar को लंबी से बिछा लेंगे तो आपको बड़ी आसानी से समझ में आ जाएगा कि कौन सा वायर टूटा है, कौन सा वायर कटा है। और तो सबसे पहले हम jhalar को देखिए सुलझा लेते हैं। और ये देखिए वायर जो हैं चूहों ने काटे हुए हैं, कहीं वायर टूटे भी हुए हैं। और ये देखिए इस तरह से देखिए चूहों ने इसको कैसे कटा है। तो आप ये jhalar फेंकने से पहले ज़रूर देखिएगा कि ये क्या video आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो Doston अब शुरू करने वाले हैं हम। तो हमने सबसे पहले देखना है कि jhalar फैलाने के बाद वायर कहाँ कहाँ से कटे हैं, ठीक। उन वायरों को जहाँ जहाँ से कटे होंगे हम उनको जोड़ते चले जाएंगे। तो देखिए अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, ये आप देख रहे हैं ये एलईडी तीन वायर हैं और कहीं-कहीं कटने के बाद ये देखिए इस तरह से कटे हुए हैं और यहाँ पे एक ही वायर बचा हुआ है। तो इसको भी हम सब जोड़ेंगे, पूरा रिपेयर करेंगे। और ये आठ मिनट का दोस्तों वीडियो आपके लिए किसी भी इस टाइप की एलईडी झालर है आप उसको बहुत ही आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। तो देखिए अब हम बात करने वाले हैं बहुत ही सावधानी से, क्योंकि ये वीडियो मैं बहुत ही आराम तरीके से थोड़ा सा लंबा बनाया है ताकि आपको समझने में बहुत ही आसानी होगी। और जो आप इस वीडियो को अगर पूरा देख लेंगे तो आप कभी भी इस टाइप की जो झालर है उसको किसी को भी बता सकते हैं कि कैसे इसको हमें सही करनी है। तो दोस्तों अब ये हम शुरू करते हैं। तो अभी तक तो हमने देखा कि कैसे इसको हमने खोला, कैसे जाना। तो अब देखिए हम इसका जो एक वायर है उसको उठाएंगे। ये देखिए जो लास्ट का वायर था, अब ये सर्किट पे दिखा दिखाया था मैंने, बिल्कुल देखिए जुड़ा हुआ है। इस पर देखिए अगर आप ऐसे टाइट करेंगे तो ये वायर लास्ट पे देखिए ऐसे पकड़ के हम लोग इसको चेक करते हैं। तो जैसे एक हाथ से पकड़ेंगे दूसरा वायर और दूसरे हाथ से वो वायर अगर पकड़ में आता है तो जैसे हम खींचेंगे देखिए उसमें टाइटपन आ जाएगा, तो हम पता चल जाता है कि ये वायर वही आखिरी तक गया है। ठीक है, तो अब इसके हम उसको साइड कर देते हैं। अब ये देखिए एक वायर, ये देखिए हमारा जो था, ये देखिए एलईडी का ये कटा हुआ है। ठीक है, और ये दूसरा जो एक तीन, दूसरा बोले तो एलईडी के बगल में जो एक दूसरा वायर लगा है, यानी कि वायर नंबर तीन, इसमें भी देखिए एलईडी लगी हुई है। तो दो वायरों में एलईडी लगी है और एक वायर जो आपका गया है यानी कि न्यूट्रल के हिसाब से वो लास्ट में बिल्कुल था, लास्ट वाली एलईडी पे जुड़ा होता है और वहीं से सारा कनेक्शन होते हैं। तो अब देखिए जब हम इसको झालर को लंबी लंबी फैला लेंगे तो जो वायर कटा होता है, जैसे चूहे चूहे काट देते हैं वायर, तो हमें समझ में आ जाता है कि कौन सा वायर किसका कटा हुआ है। तो देखिए इस तरह से हम इसको छील के टेप लगा सकते हैं, या तो अभी अगर आप टेप नहीं लगाना चाहते हैं तो इसको बहुत ही सावधानी से दूर रखते जाइए ऐसे। फिर हम ऐसे बढ़ते चले जाएंगे दोस्तों, और जहाँ वायर कटा होगा वहाँ देखिए हम इसको सही करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसको देखा और देखने के बाद हमने देखा क्या कि ये देखिए अब यहाँ पे दो वायर कटे हुए हैं और आप कंफ्यूज हो जाएंगे कौन सी लड़ी का कौन सा वायर जोड़ें, क्योंकि दोस्तों ये जो वायर एक है ये न्यूट्रल का है और ये कहीं नहीं कटा हुआ है, इसमें कोई लड़ी लगी नहीं है। तो ये देखिए इन दोनों पे एलईडी लगी हुई है, इस साइड भी और जो वायर कटे हैं उस साइड भी लगे। तो हम कोई भी वायर किसी भी एक वायर से जोड़ देंगे, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अभी मैं आपके सामने इसको जोड़ के और झालर को पूरी जला के दिखाऊंगा कि आपको झालर कितनी अच्छी लगेगी। तो देखिए इस तरह से हमने इसको छीला और बहुत ही आसानी से हमने कोई वायर कुछ नहीं किया, हमने एक वायर दूसरे वायर से टच कर दिया और जो एक वायर इस साइड से कटा था और एक उस साइड से, हमने इन दोनों को आपस में ऐसे जोड़ दिया हुआ है।
तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा यार शेयर करो, लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करो और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करो। तो इस तरह से देखिए हमने इसको जोड़ दिया और दूर रख देंगे, ठीक है। अब लास्ट तक देखिए हमने लास्ट तक पहुंचते चले जाएंगे। और देखिए जो वायर जैसे कटा हुआ है, ये आप यहाँ पे देख रहे हैं एलईडी के बिल्कुल जस्ट से कटा है। तो यहाँ अगर नहीं है जगह तो हम क्या करेंगे कि पहले तो ट्राई कर लेंगे, अगर जुड़ जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर दो ऑप्शन है, या तो एलईडी को आप निकाल के फेंक दें या तो फिर एलईडी के ऊपर जो पन्नी लगी होती है इसको हटा के इसमें वो वायर जोड़ दें। तो अभी देखिए हम ट्राई कर रहे हैं शायद जुड़ जाए। तो आपको दिखाने के लिए वैसे तो मैं करने वाला हूँ, क्योंकि मैं एलईडी हटा के फेंकने वाला हूँ। एक एलईडी से कुछ भी नहीं होता है, अगर एक दो एलईडी हट गई तो झालर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से देखिए हमने एलईडी को हटा दिया हुआ और डायरेक्ट वायर एलईडी को हटा के आपस में जोड़ दिया हुआ है, ठीक। अब दोस्तों अब हम लास्ट तक देखेंगे तो हमारी देखिए जो झालर है इस तरह से हमने सारे कनेक्शन इसके जहाँ टूटे थे वो कर लिए और लास्ट तक हम पहुँच गए, ठीक है। तो अब दोस्तों इसकी नंबर आता है, इसको हम सब कुछ जोड़ चुके हैं, अब इसको हम टेस्टिंग करेंगे। तो कैसे टेस्ट करना है, तो दोस्तों ये वही बोर्ड है बहुत पुराना वाला, और इसमें देखिए हमने जैसे ही इसको लगाया हुआ है, देखिए हमारी पूरी जो झालर है वो जल रही है। और देखिए कोई भी इसका बल्ब ऐसा नहीं है कि जो जल ना रहा हो, और लड़ी पूरी कंप्लीट है, केवल ये लड़ी चूहों के द्वारा काटी गई है और ना काटी गई हो वह कहीं अगर टूट जाती है रखने धरने तो आप इसको इस तरह से सही कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताइए। अगर आपने पूरी वीडियो देखी है मेरी तो आप कैसी भी झालर हो आप इसको बना सकते हैं। बस एक काम ये करिए कि जैसे ये वायर कटे हुए थे आप इन कटे हुए वायरों पे टेप लगा दें या कोई ऐसी चीज़ लगा दें जिससे कि ये किसी बच्चे के या आपके भी ये वायर कटे हुए ना टच हों, ठीक है। तो मिलते हैं इस दिवाली और भी कुछ नई चीज़ें लेकर।